हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों आज की वीडियो रहने वाली है SOCIAL AND BUSINESS ETHICS के ऊपर। दोस्तों ये bcom सिक्स सेम का सब्जेक्ट है। इस वीडियो के अंदर मैं पूरा सब्जेक्ट कवर कर दूंगी, यानी कि यूनिट वन के जितने भी importantquestions बनते हैं यूनिट टू के भी। बस आपको ना मेरी बातें ध्यान से सुननी है, क्योंकि आज आपके पास लास्ट दिन है, कल आप लोगों का exam है। तो पूरी बुक को विद इन अ वन वीडियो में कवर अप करना और आपको उसको समझाना और आपके दिमाग में वो पॉइंट्स रह जाए। तो अगर आप मेरी बातें ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि मैं हर चीज़ आपको लॉजिक के साथ समझाऊंगी, तो आपको कहीं ना कहीं वो बातें याद रह जाएंगी, क्योंकि इतना टफ सब्जेक्ट नहीं है जो आपको ईजिली लर्न ना हो पाए। सबसे ईजीएस्ट सब्जेक्ट है ये, ठीक है। तो इसमें जितनी चाहे, जैसे गप्पे मैंने पहले भी बोला था कि पेपर में जितनी चाहे गप्पे मारोगे अगर समझ के जाओगे। तो ध्यान से सुननी है वीडियो, एंड तक सुननी है। और नोट्स आपको कैसे मिलेंगे वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी। नोट्स जो है देने का थोड़ा सा हमने तरीका चेंज किया है, तो अगर आपको नोट्स लेने हैं तो वीडियो को पूरा एंड तक सुनिएगा, हम आपको पूरा बताएंगे कि क्या प्रोसेस है, क्या क्या आपको करना है, ठीक है। पहले वीडियो को करते हैं स्टार्ट। यूनिट वन के क्वेश्चंस देख लेते हैं। What do you mean by BUSINESS ETHICS, इसके वेरियस प्रिंसिपल्स क्या हैं और क्या ETHICAL ISSUES आते हैं BUSINESS ETHICS के अंदर। पहले तो बिजनेस के ethics होते क्या हैं। बिजनेस के ethics ये होते हैं, अगर आप, आप हो एक इंसान हो, आप, आपके कुछ ethics है ना कि मैंने आप इसके अगेंस्ट नहीं करना। अगर कोई बंदा बोल सकते हैं कि शराब को हाथ नहीं लगाता, तो उसके अब ये ethics है कि उसने नहीं पीनी। या कोई बंदा है उसके कुछ रूल्स हैं कि मैंने गलत काम नहीं करना, तो वो उसके ethics है जिसके अगेंस्ट वो नहीं जाएगा। जो खुद के मतलब कुछ ethics होते हैं या कुछ हमारी अपब्रिंगिंग से हमें मिले होते हैं कि मतलब हमने उसको ब्रेक नहीं करना, हम ethics हमारे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको फॉलो करेंगे, जैसी हमारी परवरिश हुई है हम उन मतलब नक्शे कदमों पर चलेंगे उसके, ठीक है। सिंपल ऐसे ही बिजनेस के भी कुछ ethics होते हैं कि हमने फ्रॉड नहीं करना, ये नहीं करना, वो नहीं करना। तो ये क्या है, BUSINESS ETHICS refers to the principle and standards जो कि गाइड करते हैं कि बिहेवियर क्या है बिजनेस का। जैसे बिजनेस के ethics होंगे, अगर एक बिजनेस वेल मैनर्ड है, वो पूरे ethics को फॉलो कर रहा है, तो डेफिनेटली बिजनेस का बिहेवियर अच्छा होगा। इंडिविजुअल वर्ल्ड में बिजनेस का बिहेवियर बहुत अच्छा होगा। So it involves making choices that are not only legally compliant. ये कोई ऐसा नहीं है कि लीगली है कि आपको करना ही करना है, ये आपके अपने ऊपर है कि जैसे मेरे ऊपर है कि मैंने अब रिश्वत लेनी है कि नहीं लेनी, तो टोटल मेरे ethics है कि मैं रिश्वत लेके काम नहीं करूँगी, ठीक है। सो यही होते हैं बिजनेस के ethics, क्योंकि आपको एक ट्रस्ट बिल्ड करना है, कस्टमर्स बनाने हैं, एम्प्लॉयज़ को अच्छे ट्रीट करना है, एक अपनी कम्युनिटी क्रिएट करनी है, तो आप ethics को फॉलो करोगे। अब इसके लिए क्या प्रिंसिपल्स हैं, क्या ETHICAL ISSUES आते हैं, principles governing ETHICAL ISSUES IN MANAGEMENT क्या आते हैं। पहला क्या है, integrity. Always be honest and do the right thing even when no one is watching. हमेशा ऑनेस्ट रहना है और सही चीज़ को करना है, चाहे आपको कोई नहीं देख रहा। वो कहते हैं ना, जब कोई नहीं देख रहा होता तब ऊपर वाला देखता है, तो वो चीज़ है। अब मेरे मन में कुछ बातें आ रही है, अगर मैं बोलूँगी ना तो आप लोग बोलोगे दीदी बोलती है, बट नोट्स के साथ आप लोगों ने जो मिसबिहेव किया। मेरे पास बहुत लेक्चर है देने को, बट मैं दूंगी नहीं, वीडियो लंबी हो जाएगी। सेकेंड पॉइंट क्या है कि फेयरनेस, सबको इक्वली और जस्टली ट्रीट करना है। दिस इंक्लूड कि fair treatment of employees, fair fair pricing रखनी है कस्टमर्स के लिए, फेयर कॉम्पिटिशन रखना है अदर्स के साथ, सब कुछ फेयरनेस होनी चाहिए। सेकेंड इशू। थर्ड, सबकी रिस्पेक्ट करो। अगर आपके लिए कोई आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है देन रिस्पेक्ट हर, क्योंकि आप लोग, अब आपको मैं वीडियोस प्रोवाइड कर रही हूँ, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को अच्छी लगती हैं, पसंद आती हैं, बट कुछ ऐसे होते हैं जो जिनको पसंद तो नहीं है बट नोट्स उनको मेरे ही चाहिए, कॉपी करें चाहे चुराएँ कैसे भी करें, और आगे फॉरवर्ड उनको बहुत अच्छे से करने आते हैं। तो वो कुछ बच्चे हैं जो पता नहीं क्यों करते हैं, मुझे समझ नहीं आता उनका, बट मुझे कहीं ना कहीं ना उनको देख के थोड़ा अच्छा लगता है कि हाँ इनको मेरी वीडियोस पसंद ना हो, हो सकता है ये मेरे से नफरत करते हो, बट नोट्स इनको मेरे ही चाहिए। तो ऐसे बच्चे, इनके लिए मेरे पास कोई जवाब नहीं है कैसे कैसे ट्रीट करना है इनको। नेक्स्ट क्या है, transparency, be open and clear about कि कंपनी के क्या डिसीजंस होंगे, अपनी इन्फॉर्मेशन को ऑनेस्टली शेयर करो। अब मेरे मन में जो भी होता है मैं आपके साथ सब कुछ वीडियोज़ में शेयर कर देती हूँ, आप ही फैमिली, आप ही सब कुछ हो मेरे लिए तो ठीक है, क्योंकि मैंने इतने साल आपको दिए हैं तो आप लोगों से थोड़ा बहुत एक्सपेक्ट करना मेरे लिए भी मुझे नहीं लगता कुछ गलत है। नेक्स्ट, अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी क्या है कि अगर आपके साथ मैं लॉयल हूँ, अगर सोचो नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पेपर में वीडियो ही ना आए तो मेरी लॉयलिटी खत्म, आप मेरे पे ट्रस्ट नहीं करोगे कि दीदी ने एक पेपर की वीडियो नहीं बनाई, हमारा पेपर अच्छा नहीं किया। तो अब उसके लिए कौन, अगर मैं आपके लिए अकाउंटेबल हूँ, रिस्पॉन्सिबल हूँ, तो आप भी तो थोड़े बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी शो कर सकते हो ना। अगर मुझे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पेपर से पहले वीडियो डालनी है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना कि नोट्स आगे फॉरवर्ड ना हो। बट आप लोगों में से बहुत सारे बच्चों ने ऐसे किया, मेंबरशिप लिया और नोट्स को आगे आगे फॉरवर्ड किया, तो कोई बात नहीं कर रहे हो, वो कहते हैं ना ऊपर वाला देख रहा है, जैसे कर रहे हो कर ही जाओ। मुझे <laughs> नेक्स्ट क्या है, इन्वायरमेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इन्वायरमेंट में मिनिमाइज करना जो भी नेगेटिव इंपैक्ट है इन्वायरमेंट के ऊपर, नेगेटिविटी नहीं फैलानी है। This involve using resources, resources को इफेक्टिवली यूज़ करना, वेस्टेज को कम से कम करना, सस्टेनेबल बिजनेस प्रैक्टिसेस को क्रिएट करना। नेक्स्ट इसका इशू क्या आता है कि लॉफुली सब कुछ काम करना, सभी रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करके चलना। इसके अंदर labour law, safety regulations, financial reporting requirement सब कुछ इंक्लूड होता है। कॉन्फिडेंशियलिटी होनी चाहिए, protect sensitive information. This include safeguarding customer data, customer के डाटा को सेव करना, रिस्पेक्ट करना एम्प्लॉय की प्राइवेसी की, और कीप कंपनी सीक्रेट सिक्योर। और कंपनी के जो कुछ सीक्रेट्स हैं, जैसे हमने मेंबरशिप लगाई तो कुछ सीक्रेसी रखी तो उसको सिक्योर रखना, ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर मैं आपके ट्रस्ट कर रही हूँ, आपको ओपनली लिंक्स शेयर कर रही हूँ नोट्स के, तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उसको ना शेयर आगे करें। अदरवाइज मैं रिस्ट्रिक्शंस लगाऊंगी जो आपको बर्दाश्त नहीं होने वाली हैं, क्योंकि मेरे हाथ में जो कमांड है आपको पता है कि दीदी कर सकती है वो, मैं कभी भी कुछ भी चेंजेस कर सकती हूँ, बट मैं करती नहीं हूँ जस्ट बिकॉज मुझे बाकी सबका ख्याल है। एक ही वजह से मैं बाकियों का एग्जाम्स ख़राब नहीं करने चाहती, बट मैं ऐसा कर सकती हूँ अगर मैं चाहूँ तो वीडियो भी नहीं आएगी अगली, बट नहीं करती हूँ मैं। बट आप लोग उसका ज़्यादा ही नाजायज़ फ़ायदा उठा लेते हो कई बार कि दीदी काम है तो हम लोग थोड़ा ज़्यादा बेनिफिट लेते हैं। अब इसमें आपने कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को कैसे अवॉइड करना है। अब देखो, जैसे आपका कोई पर्सनल इंटरेस्ट है, जैसे कहते हैं आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ मिक्स नहीं होनी चाहिए, उसी को बोलते हैं कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ अलग अलग रखेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हमारी प्रोफेशनल जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं हमारे पर्सनल इंटरेस्ट में इंटरफेयर नहीं करनी चाहिए।
जो भी डिसीजन आपने लेना है जो बेस्ट है उसके बेस पे लेना है, ठीक है, ना कि मेरी अगर किसी एक से स्पेशली दुश्मनी पड़ गई तो मैं उसके बेस पे डिसीजन नहीं ले सकती कि मैं वीडियोज़ ही नहीं डालूंगी, ठीक है। तो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पर्सनल और प्रोफेशनल को अलग अलग रखूँगी। अगर एक बंदा मुझसे पर्सनली नाराज़ है तो मैं बाकियों के साथ वो नहीं करूँगी। एप्लीकेशन क्या है एथिकल प्रिंसिपल्स की इन मैनेजमेंट। एप्लीकेशन क्या है, क्या एथिकल प्रिंसिपल्स को अप्लाई करते हैं। पहला एथिकल लीडरशिप। अब देखो अगर आपका लीडर ही गलत रास्ते पे जा रहा है तो आप डेफिनेटली गलत रास्ते पे जाओगे। लीडर आपके लिए क्या है, एक एग्जाम्पल सेट करेगा। पहला है लीडरशिप, जो भी बंदा लीडर हो वो लॉयल हो। अगर लीडर ही रिश्वत खा रहा है तो उसके अंदर वो आगे आगे क्या सिखाएगा, चुप करके रिश्वत ले और काम होने दे आगे, है ना। Second, code of ethics. Companies often have a written code of ethics. Company के पास एक उनका कोड ऑफ एथिक होना चाहिए जो एक्स मतलब आउटलाइन करेगा कि अगर कोई भी नया बंदा आ रहा है तो हम उसके क्या बिहेवियर उससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कि उससे हम हमारी एक्सपेक्टेशंस क्या है। ये डॉक्यूमेंट कहीं ना कहीं एम्प्लॉयज़ को हेल्प करेगा ये समझने में कि कंपनी हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रही है। Third, training and education. Regularly उनको ट्रेनिंग सेशंस देने जो कहीं ना कहीं एम्प्लॉयज़ को समझने में मदद करेगा, इंपॉर्टेंस उनको बताएगा कि ethics की क्या इंपॉर्टेंस है, कैसे उसको अप्लाई करना है। Ethical decision making framework, businesses जो है एथिकल फ्रेमवर्क स्ट्रक्चर का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उनको कंपनी में एथिकल एटमॉस्फेयर या इन्वायरमेंट क्रिएट करना है। सो कहीं ना कहीं सभी इम्पैक्ट्स को कह सकते हैं कंसीडर करेगा और कहीं ना कहीं ये उनकी चॉइसेस पे भी इफेक्ट करेगा। अगर एक बंदा खुद से लॉयल है तो उसकी लॉयलिटी को कोई नहीं हटा सकता, फिर आप उसको हज़ार बार रिश्वत दे दो। पर जो एक बंदा पहले से ही रिश्वतें खा रहा है और उसको कंपनी में आके और उसके लीडर ने बढ़ावा दे दिया कि ये रिश्वत तो लेनी बनती है, तो वो रिश्वत तो ले गए। नेक्स्ट क्या है, WHISTLE BLOWER POLICY. हर कंपनी के अंदर हमें एक विसल ब्लोअर ज़रूर रखना चाहिए। विसल ब्लोअर क्या होता है, चुगलखोर। अब मैं, मैं इस पर फिर एग्जांपल दे रही हूँ, गुस्सा ना करें सब लोग। जैसे हम लोगों ने ग्रुप बनाया टेलीग्राम पे, ठीक है, उसी से रिलेटेड ग्रुप्स बने हैं। व्हाट्सएप पे भी बच्चों ने बना दिया अपने ही, मतलब मैंने नहीं बनाया कोई भी, व्हाट्सएप पे भी बना है, टेलीग्राम पे भी और ग्रुप्स बने हुए हैं। अब उन ग्रुप्स में क्या हो रहा है कि बच्चे पीडीएफ शेयर कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया। तो अब क्या हो रहा है, उनको ये नहीं पता कि हो सकता है ग्रुप में कोई ऐसा बच्चा भी हो जो उनकी इंफॉर्मेशन आगे पहुंचा दे। स्क्रीन, मेरे पास स्क्रीनशॉट सब आ जाते हैं कि क्या किस ग्रुप में हो रहा है, और अगर मैं चाहूँ तो एक मिनट में सबकी पोल यहाँ पे स्क्रीनशॉट शेयर करके खोल सकती हूँ, बट मैं करूँगी नहीं वो। बट स्क्रीनशॉट्स आ चुके हैं, बच्चों के नाम आ चुके हैं, और <laughs> मेरी सटकी तो सबको हटा दूँगी मैं चैनल से। ये जो भी बदतमीजियाँ करते हो ना तुम लोग, बहुत प्यार से ले रही हूँ मैं उसको। अब WHISTLE BLOWER POLICY क्या है कि जितने मर्जी आप लोग ग्रुप्स बना लो, कोई ना कोई चुगलखोर आपको मिल जाएगा। हो सकता है उन ग्रुप्स में आपकी टीचर भी इन्वॉल्व हो, मैं भी उस ग्रुप्स में ऐड हो सकती हूँ। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, आप में से कोई मेरे साथ ऐड ऑन नहीं हो, तो ये ध्यान रखना जहाँ पे भी आप कुछ भी कन्वर्सेशन कर रहे हो, कुछ भी पीडीएफ शेयर कर रहे हो, किसी के भी नोट्स कॉपी कर रहे हो, तो वो बंदा आपको देख रहा है वहाँ पे, तो ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्या है, stakeholder engagement. Whistle blower clear है, चुगलखोर होता है जो एक, वो है विसल ब्लोअर, ठीक है, कि कंपनी में एक ऐसा बंदा होना चाहिए जो सबकी बातें कान लगा के सुने और आके मालिक को बताए कि ये ये हो रहा है आपकी पीठ के पीछे। Second, stakeholder engagement, engage with all parties. Stakeholder को क्या है कि बिजनेस की सभी पार्टीज़ के साथ कनेक्टेड होना पड़ेगा, एंगेज होना पड़ेगा, चाहे वो कस्टमर है, एम्प्लॉयज़ हैं, सप्लायर, क्योंकि जब तक स्टेक होल्डर की एंगेजमेंट नहीं होगी, अंडरस्टैंड कैसे करेंगे नीड्स, क्या कंसर्न है, क्योंकि उनकी कंफर्मेशन के बिना तो कुछ नहीं होगा। और अगर एक बॉस है वो बोल रहा है कि मैं नहीं इन्वॉल्व होने वाला, जैसे मर्जी बिजनेस को हैंडल करो, मुझे साल के एंड में प्रॉफिट चाहिए, तो ऐसे बिजनेस नहीं चलते, खुद इन्वॉल्व होना पड़ता है, ठीक है। अगर आपने एक एम्पायर खड़ा किया है तो उसमें आपको ही उतरना पड़ेगा। जब तक आप अपने बिजनेस में गधा मजदूरी नहीं करते, आप आगे किसी से काम करवाने के लिए लायक नहीं माने जाओगे, क्योंकि बिजनेस आपका है, आपने एम्पायर खड़ा करना है, आपने एक फ़ौज बनानी है, तो आपको ही पहल करनी पड़ेगी। सेकेंड क्वेश्चन क्या है कि क्या मिथ है BUSINESS ETHICS को लेके, क्या लोगों ने मिथ फैलाए हुए हैं कि ऐसे ऐसे होता है, तो इसके मिथ क्या हैं? कॉमन मिथ है कि बिजनेस एंड ethics, जो लोगों के बिजनेस, पहला मिथ क्या है कि जो बिजनेस और ethics को लोग अलग अलग रखते हैं। जब बिजनेस करना होता है तो लोग सिर्फ मुनाफा देखते हैं कि किस चीज़ में हमारा मुनाफा है, वो ethics को फॉलो नहीं करते। पहला मिथ है, जबकि ऐसा नहीं होता। जो लोग ethics को फॉलो करते हैं वो उसको बिजनेस में भी अप्लाई करते हैं, क्योंकि वो ethics के थ्रू ही तो ज़्यादा मनी कमा पाते हैं, क्योंकि वो कह सकते हैं एक तरह से लॉयल रहते हैं अपने बिजनेस के साथ कि मैं अपने ethics के साथ ही चलूँगा। कहीं ना कहीं इससे कस्टमर्स में भी एक रेपुटेशन बनती है, उनके साथ एक ट्रस्ट बिल्ड होता है, एक रिलेशनशिप बिल्ड होता है। तो पहला मिथ क्या है, बिजनेस और ethics मिक्स नहीं हो सकते, जबकि ऐसा नहीं है, दोनों को मिक्स करके ही बिजनेस चलता है। सेकंड क्या है, इफ़ इट्स लीगल तो वो एथिकल है। सेकंड क्या है कि अगर कोई चीज़ लीगल है तो इसका मतलब वो एथिकल है। अगर कह सकते हैं, जैसे इसमें मैं क्या बोलूँ आपको, अब एग्जांपल ले सकते हो, जैसे अगर आप नॉनवेज खाते हो तो अब मेरे ethics मुझे अलाउ नहीं करते कि हमने नॉनवेज खाना है, बट अब ये लीगल है, नॉनवेज तो कोई भी खा सकता है, ये इलीगल तो नहीं है कि नॉनवेज नहीं खाना, तो ये लीगल है, बट इसका मतलब ये तो नहीं है कि ये एथिकल है। हो सकता है आपके अकॉर्डिंग ये एथिकल हो, बट मेरे अकॉर्डिंग ये एथिकल नहीं है। So if it's legal that does not mean कि वो एथिकल है, ठीक है। Ethics are personal and have no place in business. Ethics जो हैं वो पर्सनल होते हैं और उनका बिजनेस में कोई जगह नहीं है। Ethics are just personal belief and don't believe belongs to in business decision, जबकि ऐसा रियलिटी में नहीं होता। BUSINESS ETHICS में भी कंपनी के ये जो हमारे ethics हैं बिजनेस में भी इन्वॉल्व होते हैं, हैविंग क्लियर एथिकल गाइडलाइंस कि हम लोग आपसे क्या बिहेवियर, क्या आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं जिसको आप फॉलो करेंगे। Ethical ethics cost money and hurt profits. ये क्या बोल रहे हैं कि इसका क्या मिथ है कि acting ethically is expensive and reduce profit. अगर आप जैसे एथिकली बिहेव करें कि एथिक एथिक ethics मेरे बहुत बड़े ethics हैं, मैं अपने रूल्स के हिसाब से चलूँगा, तो कहीं ना कहीं आपके प्रॉफिट्स को कम करेगा, आपको महंगा पड़ेगा। ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आप ethics को फॉलो करते हो ना तो आपको बिजनेस में मुनाफा नहीं मिलेगा। अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो आपको प्रॉफिट देखना चाहिए, अपने रूल्स के ऊपर नहीं झंडा गाड़ना चाहिए कि ये मेरे रूल्स हैं। बट यहाँ पे इस मिथ को, ये गलत है, ये एक मिथ है। रियलिटी क्या है, जो बिजनेस जो BUSINESS ETHICS को फॉलो करते हैं वो एक्चुअल में ज़्यादा प्रॉफिट कमाते हैं, क्योंकि वो कस्टमर बनाते हैं। और जो लोग सिर्फ प्रॉफिट देखते हैं वो कस्टमर नहीं बना रहे, वो पैसा बना रहे हैं। वो शॉर्ट टर्म के लिए टिकेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए मार्केट में नहीं टिक पाएंगे वो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, good ethics always leads to business success. अब ये क्या बता रहा है कि बीइंग एथिकल गारंटी, कि जो ethics है ना वो गारंटी दे रहे हैं। अब मैंने आपको एक भी पॉइंट में ऐसा बोला कि अगर आप ethics के साथ बिजनेस करोगे तो गारंटी है कि आपको सक्सेस मिलेगी? नो, ये कोई मतलब गारंटी थोड़ा दे रहे हैं आपको ethics, ठीक है, क्योंकि एथिकल, एथिकल क्या है कि आपको पॉजिटिव आउटकम चाहिए, बस। कुछ भी हो सकता है, ये गारंटी थोड़ा है कि वो ऐसा ही होगा, मैंने जैसे सोचा है सिचुएशन वैसे ही जाएगी, कुछ भी हो सकता है, समथिंग कुछ चैलेंजिंग आ जाएगा जो आप नहीं उसको हैंडल कर पाए। दैट डज नॉट मीन कि ethics बुरे हैं। सिचुएशन अगर आप बुरे रास्ते पे जाओगे तब भी अप्स एंड डाउन्स आएंगे, तो सीधे रास्ते पे जाके अप्स एंड डाउन्स देख लो। अप्स एंड डाउन्स का आना गलत नहीं है, अगर आप सीधे सीधे जाते जाओगे ना शायद आपको सक्सेस लेट मिलेगी, बट अगर आपकी लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आ रहे हैं तो सक्सेस भी उतनी जल्दी आएगी। ये आपको ध्यान में रखना है। अप्स एंड डाउन्स वाला बंदा जब नीचे जाता है तो दुगनी रफ्तार से ऊपर उठता है, और जो नी-, जो सीधा सीधा जाता जा रहा है जाता जा रहा है उसकी लाइफ बोरिंग, और वो कहीं ना कहीं प्रोसेस उसका स्लो हो जाता है। Ethical issues are due to a few bad individuals. अब यहाँ पे मिथ क्या है, only a few unethical peoples cause most problems in business. कुछ लोग जो अनएथिकल हैं, अब इसके लिए आप मेरे मेंबरशिप की एग्जांपल आराम से ले सकते हो। कुछ मेंबर्स जो अनएथिकल हैं, मोस्ट प्रॉब्लम्स बिजनेस में उन्हीं की वजह से आ रही है। मुझे बहुत टेंशन होती है जब ये लोग मेरी पीडीएफ उठा के इधर उधर करते हैं ना, बहुत टेंशन होती है। अब मैं उस पर सिक्योरिटी लगाऊंगी तो बाकियों को दिक्कत आएगी, बट कुछ करना पड़ेगा, इन बच्चों का बहुत तंग करते हैं ये लोग। अब रियलिटी क्या है, ethical issues usually stem for systematic problem within a company और इंडस्ट्री, और इनको एड्रेस करना, इन इश्यूज़ को देखना कि क्या कंपनी का कल्चर है, क्या पॉलिसीज़ हैं, प्रैक्टिसेस हैं, नॉट जस्ट ब्लेमिंग इंडिविजुअल। अब इसके लिए जो ये हुआ है रियलिटी में अगर मैं बताऊँ, एक बच्चे को ब्लेम नहीं किया जा सकता। अगर एक बच्चा ब्लेम शेयर कर रहा है तो बाकी उसको एक्सेप्ट भी कर रहे हैं। मैं ये नहीं कहती कि उसकी गलती नहीं है, बट अगर एक शेयर कर रहा है तो दूसरा बच्चा उसको रोक भी नहीं रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है, ठीक है। तो एथिकल का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ फ्यू गलत हैं, अगर लंगर बट रहा है तो सब उसको लेने भी जा रहे हैं। नेक्स्ट क्या है, why understanding these myth is important. इन जो ये मिथ हमने ऊपर किए इनको क्यों समझना ज़रूरी है। फर्स्ट क्या है, building trust, know the truth about the business ethics. आपको BUSINESS ETHICS का सच पता होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो आप ट्रस्ट बिल्ड कर पाओगे कस्टमर के साथ, एम्प्लॉयज़ के साथ, कम्युनिटी के साथ। पॉजिटिव वर्क एनवायरनमेंट बनाने के लिए इन मिथ को जानना बहुत ज़रूरी है। सक्सेस को पाने के लिए इनका जानना बहुत ज़रूरी है, और आपकी जो भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती हैं उनको फुलफिल करने के लिए आपका इन मिथ को जानना बहुत ज़रूरी है। अब इस क्वेश्चन का कंक्लूजन आप रीड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब देखिए हमारा third question, explain various principles governing ethical issues in management. Guys जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था ना उसके अंदर भी ETHICAL ISSUES पूछे गए थे, बट हमने वहाँ पे प्रिंसिपल्स सजेस्ट किए हैं आपको। तो अगर आप लोग वहाँ पे भी इश्यूज़ लिखना चाहते हैं तो ये वाला कंसेप्ट आप उसमें लिख सकते हैं। आपको मैं दिखा देती हूँ फर्स्ट क्वेश्चन, तो आप लोग उसमें भी ये ऐड कर सकते हैं। देखिए लिखा है ना, explain various principles governing ethical issues, कि क्या ETHICAL ISSUES आ रहे हैं। तो हमने यहाँ पे प्रिंसिपल्स बताए हैं, बट आप लोग यहाँ पे ETHICAL ISSUES भी लिख सकते हो, जो मैं आपको अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में करवाने जा रही हूँ। तो आप लोग उसको भी वहाँ पे लिख सकते हो। ETHICAL ISSUES क्या आते हैं, पहले तो पहला इशू आता है कि एम्प्लॉयज़ को इक्वली ट्रीट करना है, क्योंकि अगर जैसे एम्प्लॉयज़ को ट्रीट करेंगे कंपनी की वैसे ही रेपुटेशन बनेगी। अगर आप उनको अनफेयर वेजेस दे रहे हो, उनको हैरास कर रहे हो, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दे रहे हो, तो एम्प्लॉयज़ ट्रीटमेंट एक बहुत बड़ा इशू है अगर आप उनको अच्छे से ट्रीट नहीं कर रहे हो। सेकेंडली कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है, पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ मिक्स नहीं कर सकते हो आप, तो आपको दोनों को डिफरेंट डिफरेंट रख के चलना होता है। आपकी एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है जिसको आपको फुलफिल करना होता है। अगर आपका एक फैक्ट्री है किसी सोसाइटी के अंदर और आप वहाँ पे सोसाइटी के बहुत सारे रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे हो, देन आपकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उस सोसाइटी के थ्रू कि आप भी उस सोसाइटी के वेलफेयर के लिए कुछ काम करें। तो ये भी एक इशू क्रिएट होता है क्योंकि जब कोई भी कंपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ अपना फोकस करती है, कहीं ना कहीं वो कंपनी का ध्यान उस तरफ ज़्यादा हो जाता है और वो कहीं ना कहीं अपने गोल से जो है डिस्ट्रैक्ट हो जाती है, या जो भी आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। फोर्थ क्या इशू आता है कि विसल ब्लोइंग। कुछ लोग चुगलखोर होते हैं, जैसे हमने ऊपर भी किया था शायद, विसल ब्लोइंग कर देते हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं एक इशू हो सकता है क्योंकि कई बार चुगली पॉजिटिव होती है but most of the time वो नेगेटिव जाती है। फिफ्थ क्या है, डाटा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी। ये भी इशू आता है कि डाटा को कलेक्ट तो कर लेते हैं बट उस डाटा को सिक्योर भी तो रखना ज़रूरी है। अगर उस प्रोटेक्टेड डाटा का कहीं मिसयूज़ हो गया तो एम्प्लॉयज़ क्या हमारे ऊपर दोबारा ट्रस्ट करेंगे। Supply chain ethics, many companies के जो सोर्सेज हैं, मटीरियल्स हैं, प्रोडक्ट्स हैं, जो भी सप्लायर्स के थ्रू आते हैं, तो ethical issue can arise if the supplier engage in practice like child labour, unsafe working conditions. तो अगर हमारा जो सप्लाई ethics है, अगर उनको आइडिया हो जाता है, ETHICAL ISSUES आ जाते हैं, सप्लायर्स को पता चल जाता है कि हम लोग चाइल्ड लेबर रख रहे हैं, हम लोग अनसेफ, जो हमारे काम करने के तरीके हैं वो अनसेफ हैं, कभी भी कुछ भी हो सकता है, एनवायरनमेंट बहुत गंदा है। नेक्स्ट इशू क्या आता है कि कंपटीशन फेयर रखना है, ये नहीं करना है कि ये मेरा सगे वाला है तो मैं इसको प्रमोट कर देता हूँ, नो, कंपटीशन फेयर रहेगा। And last, corporate governance, this refers to the system and process by which companies are directed, कि किसके थ्रू कंपनीज डायरेक्ट और कंट्रोल की जा रही हैं। ETHICAL इशू कब अराइज होते हैं when there is a lack of transparency. तो अकाउंट, अब देखो ऑब्वियस ही बात है, अगर कोई कंपनी है और वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, उसके कोई भी रूल, टॉप मैनेजमेंट क्या कर रही है उसका कोई आइडिया एम्प्लॉयज़ को नहीं है, वो क्या झोल झमेले कर रही है, एम्प्लॉयज़ को उसकी कुछ खबर नहीं, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, तो क्या है। तो ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस कहीं ना कहीं ये इशू आता है क्योंकि कॉर्पोरेट गवर्नेंस कहीं ना कहीं रूल्स एंड रेगुलेशंस इनके ऊपर लगाती है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि ethics is receiving serious attention in humanresourcemanagement. Ethics को सीरियस अटेंशन दी जा रही है humanresourcemanagement में, क्यों, why these moments, these days, इसके ऊपर आपको कमेंट करना है। पहले तो humanresourcemanagement में ethics होते क्या है। Ethics is becoming increasingly important in human resource management. Let's discuss why this is happening and what it's mean, क्यों ये हैपन हो रहा है और इसका बिजनेस में मतलब क्या है होने का, ठीक है। वाई ethics इज important, सबसे पहला ethics क्यों important है, ट्रस्ट को बिल्ड करने के लिए। रीज़न क्या है, employees want to work for companies they trust. सबसे पहला क्यों important है ये, ट्रस्ट को बिल्ड करने के लिए, क्योंकि जब ह्यूमन रिसोर्स जो प्रैक्टिसेस हैं वो एथिकल होंगी, एम्प्लॉयज़ खुद को सिक्योर फील करेंगे, वो वैल्यूड फील करेंगे, उनको लगेगा कि उनकी जॉब बहुत सेटिस्फेक्शन वाली है, लॉयल्टी है, कंपनी उनको कभी भी कुछ भी गलत नहीं होने देगी। तो ट्रस्ट बिल्ड करते हैं कहीं ना कहीं ethics. अगर एक कंपनी है, मुझे पता है कि अपने रूल्स कभी ब्रेक नहीं करेगी, तो डेफिनेटली मैं उस कंपनी के साथ लंबे समय तक मैं उस पर भरोसा कर पाऊँगी। बट अगर एक कंपनी है वो आज खड़ी हुई है, कल उसने फिर बैंकरप्ट हो जाना है, फिर चार महीने बाद खड़े हो जाना है, फिर दो महीने बाद बैंकरप्ट हो जाना है, तो उसमें क्या है, कंपनी ने ethics फॉलो ही नहीं करे, कंपनी का कोई मतलब कह सकते हैं कि स्टेबलाइज नहीं है कुछ भी, कंपनी कभी भी कुछ भी परफॉर्म कर रही है, तो यहाँ पे ट्रस्ट बिल्ड नहीं होगा। सेकंड क्या इसका ethics क्यों important है, इंप्रूव कंपनी की रेपुटेशन को इंप्रूव करता है, सभी रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करता है, लीगल कंप्लायंसेज।
क्यों important है humanresourcemanagement? ट्रस्ट को बिल्ड करने के लिए, कंपनी की रेपुटेशन को इम्प्रूव करने के लिए, लीगल कंप्लायंसेस को फॉलो करने के लिए, क्योंकि हम ह्यूमन रिसोर्स अगर सभी लीगल रूल्स को फॉलो करेगी तो कहीं ना कहीं रिस्क जो है वो कम हो जाएगा। प्रमोट फेयरनेस को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। इन्हेंस एम्प्लॉयज़ MORALE, एम्प्लॉयज़ के MORALE को जो भी कह सकते हो उनको बूस्ट करना, उनको मोटिवेट करना। जब कंपनी देखेगी कि, जब एम्प्लॉयज़ देखेंगे कि कंपनी उसके ETHICS की वैल्यू कर रही है, अगर कोई चीज़ एम्प्लॉय बोल रहा है कि मैं ये नहीं कर सकता, बट बॉस उसके ऊपर प्रेशर डाला कि नहीं मैंने बोला तो करना, तो वैल्यू करो ना यार, उस बंदे के भी तो अपने ETHICS हो सकते हैं, कंपनी के ETHICS हैं तो बंदे के अपने ETHICS नहीं होंगे, हो सकते हैं। तो उसको भी आपको अप्रिशिएट करना है अगर उस बंदे का कोई एथिक है, बट गलत ETHICS को सपोर्ट नहीं करना। अगर किसी का एथिक है तो मैंने रिश्वत ही लेनी है, तो आप उसको सपोर्ट नहीं कर सकते। अब की ETHICAL ISSUES क्या आते हैं, ETHICAL ISSUES क्या आते हैं? पहले तो हायरिंग में ensure recruitment is based on merit. पहला ETHICAL इशू क्या आता है कि अगर आपकी कंपनी में कोई जॉब निकली है, आपने उसमें मेरिट्स के बेस पर सजेस्ट करना है। अगर कोई सगे वाला रिश्तेदार आ गया ना, आपके ETHICS क्या बोलेंगे कि इसको हायर नहीं कर सकते अगर इसमें वो क्वालिटीज़ नहीं है, बट वो क्या बोलेगा, क्या बोलेगा यार हम लोग तेरे को कब से जानते हैं, जॉब तो दे ही सकते हैं। तो ETHICAL ISSUES हायरिंग प्रैक्टिसेस में क्रिएट होते हैं। आपको डिस्क्रिमिनेशन नहीं करनी है, एम्प्लॉयज़ की प्राइवेसी में ETHICAL ISSUES आते हैं, रिस्पेक्ट करना, उनके जो भी इंफॉर्मेशन है प्रोटेक्ट करना, not sharing private employees information without consent, बिना उनकी परमिशन के उनकी इंफॉर्मेशन को शेयर करना, दैट इज़ रॉन्ग। अगर आप नोट शेयर करना चाहते हैं या मेरी वीडियोज़ के लिंक शेयर करते हैं, then एटलीस्ट इन्फॉर्म मी, क्योंकि मुझे कहीं तीसरे बंदे से पता चले तो मुझे ये हर्ट ना हो कि हाय मेरे नोट्स कहाँ कहाँ घूम रहे हैं। तो एटलीस्ट अगर आप लोगों को वीडियोस जैसे आप लोग शेयर करते हो, मुझे कोई बुराई नहीं लगती उसमें कि आप वीडियो शेयर कर रहे हो या ऐसे आगे सजेस्ट कर रहे हो। मैंने बहुत से ऐसे भी ग्रुप्स देखे हैं जहाँ पे पॉजिटिव मुझे लगा कि मेरी वीडियो शेयर कर रहे हैं, आगे उनको सजेस्ट कर रहे हैं कि पूरा बहुत अच्छा बताए, तो ये बातें गलत नहीं है, मैं नहीं बोल रही गलत है, बट अगर आप बिना मेरी परमिशन के मेरी कोई चीज़ उठा के ले जा रहे हो, जैसे कि नोट्स, वीडियोज़ को नहीं बोल रही, वीडियोज़ आप ही के लिए हैं, बट नोट्स उठाना that is wrong. I think आपको परमिशन लेनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, बाकी आपकी मर्जी। अब एम्प्लॉयज़ की प्राइवेसी का भी ध्यान रखना चाहिए, वर्क प्लेस डाइवर्सिटी प्रमोट करना, जो भी वर्क फोर्स है उसको डाइवर्स, इंप्लीमेंट पॉलिसीज़ जो कि इनकरेज करें डाइवर्सिफिकेशन एंड इंक्लूजन को, वर्क प्लेस अच्छा बना के रखना, फेयर कंपटीशन हो, एम्प्लॉयज़ जो हैं वो वेल बीइंग हो, उनको लगे कि वो सेफ हैं, हेल्दी हैं, उनका काम का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है, ठीक है। अब अगर आप एथिकल्स जो भी है humanresourcemanagement में फॉलो करते हो तो बेनिफिट क्या है, आप टैलेंटेड एम्प्लॉयज़ को अट्रैक्ट करते हो। टैलेंट कहाँ जाना पसंद करेगा, अब जो बंदा टैलेंटेड है उसमें इतनी अक्ल तो होगी ना, कोई कंपनी गलत काम कर रही है तो वो उसके ऊपर जब भी किसी कंपनी को ज्वाइन करेगा पहले उसकी हिस्ट्री निकालेगा ना कि कंपनी के एक्चुअल में रिकॉर्ड्स बोल क्या रहे हैं, कंपनी का है क्या स्टेटस, है ना। तो वो कभी भी उस कंपनी में नहीं जाएगा अगर वो टैलेंटेड है तो, उसको सारी नॉलेज है, वो निकाल लेगा कंपनी का बायोडेटा। तो ETHICS फॉलो कंपनी जो करती है वो टैलेंटेड एम्प्लॉयज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, एम्प्लॉयज़ को रिटेन करके रखती है, ठीक है। उनके टर्नओवर के रेट कम होते हैं but employees are treated ethically, so वो वहाँ ज़्यादा स्टे करते हैं लंबे समय तक, उनकी परफॉर्मेंस को इन्हेंस करती है। जब एम्प्लॉयज़ को लगेगा कि कंपनी में उनकी भी वैल्यू, उनकी भी रिस्पेक्ट है, उनको भी मोटिवेट फील करवाया जाता है, डेफिनेटली उनकी परफॉर्मेंस को मतलब कि कह सकते हैं कि मोटिवेट किया जाता है कि इस बंदे ने अप्रेज करते हैं कि ये बंदा बहुत अच्छा काम कर रहा है। और last conflict reduction, fewer work place में कन्फ्लिक्ट होता है, एथिकल एचआर, इसके बेनिफिट्स हैं कन्फ्लिक्ट रिडक्शन, जो कन्फ्लिक्ट, कन्फ्लिक्ट है यानी कि जो भी, अ, कन्फ्लिक्ट होता है वो रिड्यूस होता है, क्योंकि जब कंपनी को पता है कि फेयर ट्रीटमेंट देनी है, क्लियर पॉलिसीज़ है कि कोई भी गलत चीज़ एक्सेप्ट नहीं करी जाएगी, तो ये फेयर रूल्स है, बिल्कुल क्लियर है, क्लियर कट है कि ये रूल्स हैं, इसके अगेंस्ट कोई भी जाएगा तो उसको पनिशमेंट मिलेगी, तो कोई भी इसमें कन्फ्लिक्ट वाली बात ही नहीं आएगी कि आप मैंने ऐसे किया, आप ऐसा थोड़ा बहुत एडजस्ट नहीं कर सकते, मतलब ही नहीं है। जब पॉलिसी बोल रही है कि आप उसको ब्रेक नहीं कर सकते, दैट्स मीन्स नहीं कर सकते। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि how ethics are important in accounting and finance, की कैसे ethics important है अकाउंटिंग और फाइनेंस में। इसमें भी आपको वेरियस ETHICAL ISSUES बताने हैं, सेम पॉइंट्स ETHICAL ISSUES वाले ही हैं इसमें भी। पहले तो ethics क्या होते हैं अकाउंटिंग और फाइनेंस में। अकाउंटिंग और फाइनेंस के ethics क्या होंगे, आप अपना दिमाग लगा के सोचो कि आपको आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसको फेयर रखना है, कोई भी आपने उसमें गलत एंट्रीज प्रेजेंट नहीं करनी है, उनको बिल्कुल फेयर, अ, कह सकते हैं ट्रांसपेरेंट रखना है, ट्रुथफुल रखना है, रो, जो कह सकते हैं लीगल कंप्लायंसेज, रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना है। जस्ट मैं अपने माइंड से बता रही हूँ जो मेरे दिमाग में आ रहा है। अब देखते हैं क्या लिखा हुआ है। आपको पता है अका-, अ, ethics जो है वो बैकबोन का काम करेंगे अकाउंटिंग में, क्योंकि मेक श्योर करेंगे कि सब कुछ स्मूथली ऑनेस्टली आप लोग प्रेजेंट कर रहे हो। तो ethics का तो आपको बहुत टॉपिक हमने पढ़ लिया, गप्पे लिख लोगे। इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, ट्रुथ और ट्रस्ट। अगर आप ethics को फॉलो करते हो तो आप ट्रुथफुल हो, आपकी इन्फॉर्मेशन रिलायबल है। सेकंड, आप रूल्स को फॉलो कर रहे हो, आपके इन्वेस्टर्स खुश रहेंगे कि आप ethics को फॉलो करके अपनी प्रेजेंटेशन को बिल्कुल फेयर रखते हो, प्रोटेक्ट करोगे सबके इंटरेस्ट को, क्योंकि ethical practices look out for everyone involve, क्या सबके लिए इन्वॉल्व हैं। That's mean shareholder, employees, customer, everyone get treated fairly and honestly. ये नहीं है कि वो बंदा शेयर होल्डर है तो हम उसको कह सकते हैं कि चाय पानी पूछ रहे हैं और जो बंदा दूसरा कंपनी में काम कर रहा है उसकी हम लोग रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, इक्वली ट्रीट कर रहे हैं। Build for long term, ethics जो हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए आपकी एक रेपुटेशन बिल्ड कर देंगे मार्केट में कि ये बंदा आपकी मतलब सक्सेस की ना थोड़ी सी कह सकते हैं कि एक गारंटी सी हो जाएगी, परमानेंट नहीं गारंटी बोल सकते, बट एक हो जाएगा कि हाँ ethics अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आप लंबे समय तक मार्केट में टिक पाओगे। अब कॉमन ETHICAL ISSUES क्या आते हैं, अब यहाँ पे ना हेडिंग्स चेंज है बट मिलते जुलती हैं। पहली एक हेडिंग क्या है, cooking for books. Some businesses might fiddle with their financial records. Fiddle क्या है, छेड़छाड़ कर देते हैं कि वो अच्छा दिखें, जबकि एक्चुअल में वो प्रॉफिट में नहीं है, बट वो अपने अकाउंट्स के साथ छेड़छाड़ कर देंगे कि वो अच्छे दिखें। This is like cheating on a test, it's might work heal but it's not honest. सबसे पहला एथिकल इशू क्या है कि आप कुक कर रहे हो बुक्स को, बुक्स को अपने अकॉर्डिंग कुक करने की कोशिश कर रहे हो, जबकि जो रियलिटी है वो कुछ और है। आप फेवरेट्स के साथ प्ले कर रहे हो, यानी कि sometimes people in charge might give special treatment. जो इन चार्ज होते हैं जैसे इन्वेस्टर्स, बिग विंग्स, उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दी जा रही है, क्या वो फेयर है? नो, सबको फेयर इक्वल ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए ना, that's not cool, everyone should be treated equally. Third क्या है, sneak insiding insider traders. Imagine कोई अंदर की न्यूज़ आपको पता चलती है कि आज कंपनी का भाव ऊपर जाएगा और आप उसको बाय और सेल कर देते हो, that's insider trading and it's a big no no कि अगर आप ऐसी अफवाहों पे खबर सुन के अपने पैसे लगा देते हो, दैट इज़ रॉन्ग। नेक्स्ट क्या है, money mismanagement, misuse companies fund.
अगर आपको कैश का काउंटर दिया गया है कंपनी का, तो ये नहीं है कि आप कंपनी की मिसमैनेजमेंट करोगे। ethics के मतलब इश्यूज़ हैं ये कि मनी की मिसमैनेजमेंट शो कर देते हैं, पर्सनल यूज़ का भी वहाँ पे एक्सपेंस शो कर देते हैं कि उनको सच को हाइड करते हैं, जो भी एक्चुअल एक्सपेंसेस होते हैं उसको हाइड करते हैं, टैक्स बचाने के लिए नए नए तरीके लगाते हैं। ये कुछ इशूज़ हैं जो आते हैं। गेटिंग द नंबर रॉन्ग, अपने जो भी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स के नंबर्स हैं उनको प्रॉपरली तो नहीं शो करते ना, तो ये एक बिग प्रॉब्लम है। लोग प्रिटेंड करते हैं कि हम लोग बहुत रिच हैं, हमारी कंपनी की फाइनेंशियल रिपोर्ट बहुत अच्छी है, जबकि एक्चुअल में नहीं होती। Leaving out important information, not tell the whole story. Financial report आपकी पूरी स्टोरी नहीं बता रही, आपने फाइनेंशियल रिपोर्ट के साथ छेड़छाड़ करके बना दी, बट क्या वो आपकी पूरी स्टोरी बता रही है? No, it's a big deal. It's like telling only part of a story. सिर्फ एक पार्ट जो हम आपको सुनाना चाहते हैं आपको वही दिखाया जाएगा, बाकी का पार्ट आपको बताया ही नहीं जाएगा, जो एक्चुअल में आपके लिए जानना ज़रूरी है। Feeling persuade to bend and rule. Sometime people in accounting and finance might feel pursue to cut corners और bend the rules to meet goals, to make someone happy, but it's like cheating on a test. It's might seem easier but it's not right. ये दिख तो ईजी रहा है कि आप लोग जैसे अपनी, अ, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस को थोड़ा सा बेंड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर एडजस्टमेंट। जब भी आपको लगा कि आपके फेवर में नहीं है तो आपने उसको चेंज कर दिया, बट ये दिख तो ईजी रहा है, बट क्या ये ethics को आप फॉलो कर रहे हो? अगर आपने कुछ रूल्स बनाए हैं बट अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग आप उनको चेंज करते जा रहे हो, दैट इज़ रॉन्ग। तो यहाँ पे कुछ कंक्लूजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? जब आप अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को मिक्स करते हैं तब आपकी लाइफ में कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्रिएट होता है। जैसे अगर आपका कोई रिश्तेदार आ गया, बोल रहा है मुझे हायर कर लो जॉब के लिए, और उधर से आप इंटरव्यू ले रहे हो, तो यहाँ पे कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि आप किसको हायर करोगे। तो अगर तो आप ethics को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली जिसके नंबर्स ग्रेड्स अच्छे हैं, जो उसके लिए रिलायबल है जॉब के लिए, उसी को हायर करोगे। So conflict of interest is like wearing two hat, दो टोपियाँ एक टाइम पे पहना देनी। <laughs> What's good for someone, what's good for you might not to be good for everyone else. जो आपको लग रहा है कि अच्छा है वो सबके लिए अच्छा नहीं हो सकता। So what it's mean, different type of different type that you can pop up and how to handle them. Conflict of interest होता क्या है? Conflict of interest happens when someone's personal interest, some किसी का खुद का पर्सनल इंटरेस्ट या रिलेशनशिप इंटरफेयर करता है उसकी जॉब में, ठीक है, किसका जो भी रोल है। If you are hiring panel तो आपका कज़न अप्लाई कर देता है, तो वही एग्जांपल है। अब क्या क्या टाइप्स हैं? पहले तो फाइनेंशियल कन्फ्लिक्ट आता है जब मनी मैटर्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप शेयर्स खरीद रहे हो कंपनी के एंड ऑल्सो आपने डिसाइड किया कि विच कंपनी और ऑर्गेनाइजेशन यू वर्क, किस कंपनी के साथ आप वर्क करेंगे। अब एक कंपनी के आप शेयर खरीद रहे हो, उसी कंपनी के साथ आप, तो यहाँ पे कन्फ्लिक्ट शेयर खरीदना आपकी पर्सनल चॉइस है और उस कंपनी के साथ डील करना आपकी प्रोफेशनल चॉइस है। तो पर्सनल और प्रोफेशनल मिक्सअप नहीं होने चाहिए। Conflict of interest, personal relationship conflict, इसमें क्या है, this happens when your personal connection could your judgement. For instance if you have decide whether to promote a friend at work, जैसे अब कहते हैं ना भाई मेरा सजेस्ट कर दे कि मुझे जॉब मिल जाएगी, तो पर्सनल रिलेशनशिप कन्फ्लिक्ट आ गया कि आप उसका सजेशन दे के उसकी कह सकते हैं ना, वो क्या कहते हैं, मेरी थोड़ी सी तारीफ़ कर दे अपने बॉस के आगे कि मेरी भी जॉब लग जाए, है ना, बहुत सारे लोगों को पता होगा ये तो। Secondary employment conflict, juggling multiple jobs can be tricky. If your side gig clash with your main job, अगर आप जो पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो और वो क्लैश कर जाती है आपकी मेन जॉब के साथ, like a teacher working for a company that make school supply, that a secondary employment conflict. अगर एक टीचर जो है वो एक कंपनी के साथ काम कर रही है बट वही कंपनी अब आगे उसी, अब टीचर ऑब्वियसली किसी स्कूल की तो टीचर है ना, जिस स्कूल की वो टीचर है, कंपनी उसी स्कूल को आगे जो है सप्लाई कर रही है, तो क्या ये एक सेकेंडरी एम्प्लॉयमेंट कन्फ्लिक्ट हो गया कि वो सेकंड मतलब सेकंड जॉब कर रही थी पार्ट टाइम में, बट जिस कंपनी के साथ जॉब कर रही थी वो कंपनी आगे वहीं पे मटेरियल सप्लाई कर रही है जहाँ वो एक्चुअल में जॉब कर रही थी, ठीक है। Gift and favours conflict, imagine a supplier gives you expensive gift, you might feel obligated to favour them when awarding contract. Sometimes getting special treatment भी कहीं ना कहीं आपके लिए कन्फ्लिक्ट हो जाती है कि कोई मुझे क्यों गिफ्ट दे रहा है, ये फेवर क्यों कर रहा है, तो आप लोग ये भी कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में ऐड कर सकते हो। अब आप कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को मैनेज कैसे कर सकते हो, बी ओपन अबाउट इट। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कन्फ्लिक्ट है, डोंट हाइड इट, आपको बोलना चाहिए, ऑनेस्ट, ठीक है। Take a step back, if there is a conflict something, the best thing to do is a step aside, एक, एक कदम पीछे हट जाओ। By removing yourself from the decision making process. अगर कोई बंदा बोल रहा है ना कि मुझे भी वहाँ पे लगवा दे, पीछे हट जाओ, बोलो मैं नहीं, मैं नहीं रिक्रूटमेंट कर रहा, मैं किसी और को, कोई और रिक्रूटमेंट कर रहा। एक स्टेप पीछे लेना भी कई बार आपको कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से बचा सकता है। गेट एडवाइस, आप don't be afraid to ask for help, आप किसी की मदद मांग सकते हो कि मेरे साथ ये सिचुएशन आ गई है, मेरा सगा भाई भी बोल रहा है मुझे जॉब चाहिए और इधर से मैंने इंटरव्यू ओपन किए हुए हैं तो क्या करूँ। आप किसी की एडवाइस ले सकते हो, सीनियर की, अपने सुपरवाइजर की, किसी की भी, एथिकल एक्सपर्ट की। उसके बाद आप अपने कुछ रूल्स बनाओ और organisations can create clear guidelines to deal with conflict of interest. Organisation के अपने रूल्स होते हैं, having rules in place help everyone understand कि क्या एक्सपेक्ट है, कैसे आपको ट्रिकी सिचुएशंस को हैंडल करना है, सब कुछ सिखाया जाता है। अब डिफरेंस क्या है आपकी VALUES और आपके ETHICS के बीच में। ETHICS क्या होते हैं, जो हम लोग शुरू से सुनते आए हैं, सोसाइटी नॉर्म्स, हमें जो मतलब शुरू से पता चला है। अब देखो डेफिनेशन क्या है, VALUES क्या है, आपके खुद के पर्सनल बिलीफ्स, मेरा खुद का मानना है, जो मैंने, जैसे कह सकते हैं मेरा खुद का मानना है कि मुझे ये चीज़ नहीं करनी। और कुछ ETHICS हैं, जिस बिहेवियर, जिस एटमोसफेयर, अगर हम सोचो ऐसे एटमोसफेयर में पैदा हुए होते जैसे हम मुंबई वगैरह में होते हैं, तो हमारे लिए बाहर जाना, दोस्त बनाना बहुत ईजी होता। बट अब हम जैसे पंजाब के बच्चे हैं तो हमारे लिए आउटिंग्स फ्रेंड्स के साथ थोड़ा सा कम है, जैसे परमिशन के बिना नहीं जा सकते, बट वहाँ पर ओपन अप है। तो अब ये क्या है हमारे यहाँ पे ETHICS हैं, जो हम पेरेंट्स की बातों को सुनते हैं, उन्होंने जो बताया उनको मानते हैं, दैट इज़ आवर ETHICS. और VALUES क्या है कि मेरे पर्सनल बिलीफ है कि दोस्त तो हो ही सकते हैं ना, दोस्तों, दोस्तों के होने में कोई बुराई तो नहीं है। अगर मेरे दोस्त हैं, घर वाले बोल रहे हैं दोस्त नहीं होने चाहिए, दोस्तों के होने में कोई बुराई नहीं है, मेरे पर्सनल बिलीफ है कि दोस्त काम आते हैं, डेफिनेटली आते हैं। ओरिजिन क्या है, जो VALUES हैं वो हम कैसे बनती हैं, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हमारा खुद के जो एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो हम देखते हैं, सीखते हैं, सुनते हैं, ठीक है। और ETHICS कहाँ से आते हैं, जिस आ, कह सकते हैं जिस रिलीजन से हम आते हैं या जिस सोसाइटी में हम आते हैं। जैसे अब अगर हम पंजाब की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे त्यौहार अच्छे से मनाए जाते हैं, तो अब यहाँ पे हमारा ETHICS क्या बोलता है कि दिवाली आएगी तो हमें क्या करना है, तो ये क्या है, हम सीख रहे हैं दुनिया क्या कर रही है, कैसे चल रही है, मतलब जो परंपराएँ सदियों से चली आ रही हैं, ठीक है। सब्जेक्टिव, ये जो है वेरी करते हैं पर्सन टू पर्सन, VALUES सबकी अलग अलग होती है, सबका अपना अपना नज़रिया होता है, सबका अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। और जो ETHICS हैं ये objective defined by societal consents, जो ETHICS हैं बेसिकली हमें मतलब होता है कि अगर जैसे अब यार रिश्वत लेना गलत है, हमने अभी तक ऊपर इतना देखा, ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं हमें कहाँ से पता चला कि रिश्वत लेना गलत है, हमारा जो हमारी अपब्रिंगिंग हुई, हमारा जो एटमोसफेयर था, जिस परवरिश जहाँ से हुई, जो हमें पता चला है ना।
अब जो हमारी VALUES हैं वो चेंज हो सकती हैं टाइम के साथ, बट जो हमारे ETHICS हैं वो कंसिस्टेंट रहते हैं कि हम रिश्वत नहीं लेंगे। जो मेरे पर्सनल बिलीफ्स हैं कि फ्रेंड्स होने चाहिए नहीं होने चाहिए, अगर आप में से कोई भी मुझे, जैसे मैंने फ्रेंड्स बनाए और उन्होंने मतलब कुछ गलत कर दिया तो मेरे बिलीफ्स चेंज हो जाएंगे कि मुझे दोस्त बनाने नहीं, तो VALUES तो चेंज होती रहेंगी, values according to situation change हो जाएंगी, बट मेरे अगर ETHICS हैं कि मुझे रिश्वत नहीं लेनी, मुझे गलत काम नहीं करना, तो वो कंसिस्टेंट रहेंगे, चेंज नहीं होंगे। स्कोप क्या है? ब्रॉड, VALUES का स्कोप ब्रॉड है, वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ, और जो ETHICS हैं मोर स्पेसिफिक है, गाइड करते हैं बिहेवियर कंटेक्स्ट को। एप्लीकेशन, ये पर्सनल डिसीजन मेकिंग पे अप्लाई होते हैं और ये प्रोफेशनल एंड सोशल कंटेक्स्ट के ऊपर अप्लाई होते हैं। इसमें आप ऑनेस्ट, लॉयल, रिस्पेक्ट और कंपैशन करते हो। इसमें इंटीग्रिटी, फेयरनेस, अकाउंटेबिलिटी और जस्टिस। अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अनएथिकल बिहेवियर के कारण क्या क्या है। अगर कोई बंदा ETHICS को फॉलो ही नहीं कर रहा तो उसके क्या कारण है? मतलब बंदा रिश्वत खा खा के इतना पेट फुला चुका है ना अपना कि अब उसको ETHICS के कोई लेना देना नहीं, उसको अनएथिकल ही चाहिए, वो सेल्फिश हो चुका है। तो पहला पॉइंट क्या है? Selfishness. Sometime people do things that are wrong because they are only thinking about themselves, कि वो खुद के बारे में सोच रहे हैं। Second, peer pressure. One friends और कलीग्स इनकरेज समवन, कि जब दोस्त बोलते हैं ना आ जाए एक पैग लगाते हैं, तो वो पीयर प्रेशर में आप लोग आके कर लेते हो। Fear of consequences, if someone thinks they won't get catch और पनिश, अगर किसी को लगता है कि वो कभी पकड़ा ही नहीं जाएगा, तो ये कारण है ना कि वो अनैतिक गलत काम कर रहा है। अब आप अगर क्वेश्चन पेपर चोरी करने जाओगे, आपको लग रहा है कि मैं तो पकड़ा ही नहीं जाऊँगा, तो ये क्या है? आप ETHICS ब्रेक कर रहे हो, अनएथिकल काम कर रहे हो, बट अब आपके अंदर ये डर ही नहीं है कि आपको कोई कोई माइका लाल पकड़ लेगा और आप वो काम कर रहे हो। अब आपके अंदर लैक ऑफ VALUES की कमी है, एजुकेशन डेफिनेटली कमी है, तभी आप अनएथिकल काम की तरफ जाओगे। डेस्परेशन, समटाइम्स क्या होता है, डेस्परेट होते हो कि करना है। Sometimes people feel like they have no other choice but to do something wrong, कि मुझे कुछ तो ऐसा तूफानी करना ही करना है, चाहे जो मर्जी हो जाए। Poor role model, if someone look up to people who do unethical things, अगर हम किसी को देखते हैं कि वो कुछ गलत काम कर रहा है, that might think it's okay, behave that the way, कि उसको लगता है कि अगर ये कर रहा है तो मैं क्यों नहीं कर सकता। पुअर रोल मॉडल्स, बुरी संगति का असर जल्दी होता है, वो ignorance, some people simply don't know that what they are doing is wrong, कुछ लोगों को पता ही नहीं होता, वो इग्नोर कर देते हैं। अगर वो कोई गलत काम कर भी रहे हैं, उनको सामने वाला आके बोलेगा भी कि भाई ये गलत है, वो इग्नोर कर देंगे, बट उसके बाद जब प्रॉब्लम्स आएंगी, अरे मैंने तुम्हारी बातें क्यों नहीं सुनी यार, है ना। अब क्वेश्चन आते हैं कि मॉरल VALUES और ETHICS को कैसे रिलेटेड है, मॉरल्स क्या होते हैं, मॉरल्स आपके पर्सनल बिलीफ होते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। VALUES क्या होती हैं, values are what individuals consider कि ये important हैं VALUES, ठीक है। दिस इंक्लूड ऑनेस्टी, आप रिस्पेक्ट देते हो। इसमें क्या एग्जांपल थी मॉरल्स में, जैसे आपकी अपब्रिंगिंग से आती है कि क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। मोरल आपकी अपब्रिंगिंग से आते हैं, आपको बिहेव करना सिखाते हैं कि सोसाइटी में कैसे बिहेव करना है। VALUES आपको पता है कि VALUES क्या है, ऑनेस्ट रहना है, रिस्पेक्ट करनी है सबकी, कंपैशन। ETHICS क्या है, ETHICS जो है नॉर्म्स, सोसाइटी नॉर्म्स, लॉज को फॉलो करना, फिलोसफी, तो इनका रिलेशनशिप आप यहाँ पे इजीली प्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि आपको डिटेल बताना है कि एथिकल क्या इश्यूज आते हैं वर्क प्लेस पे, काम करने वाली जगह पे एथिकल क्या इश्यूज आते हैं। डिस्क्रिमिनेशन, सबको डिस्क्रिमिनेट किया हुआ है, यानी कि अलग अलग ट्रीट करते हैं, उनकी जेंडर, एज, डिसेबिलिटी, मतलब अगर फीमेल है तो अलग ट्रीट करेंगे, मेल है तो अलग ट्रीट करेंगे, डिसेबल है तो अलग ट्रीट करेंगे, जेंडर के अकॉर्डिंग, रिलीजन के अकॉर्डिंग हम लोग उनको ट्रीट कर रहे हैं, डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं, हैरेस कर रहे हैं। कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो रहा है जब पर्सनल इंटरेस्ट इंटरफेयर करता है पर्सनल ड्यूटीज़ के साथ, प्राइवेसी कंसर्न्स आ रहे हैं, अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस हो रही हैं, यानी कि exploiting workers through practice like withholding wages, unsafe working condition, deny कर देना उनको बेनिफिट देने से, विसल ब्लोअर रिटेलिएशन हो रही हैं, मिस यूज़ हो रहा है कंपनी के रिसोर्सेज का, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है, इन्वायरमेंट का कहीं ना कहीं असर पड़ रहा है और प्रोडक्ट ऑफ सेफ्टी। तो बिल्कुल ईजी ईजी पॉइंट्स हैं। ethics सबसे ईजीएस्ट सब्जेक्ट है, बट मैं आपको एक्सप्लेन करने की ट्राई करूँगी जितना हो सके कर दूँ। अब विसल ब्लोइंग क्या होता है आपको बहुत अच्छे से क्लियर है। एक चुगलखोर को बोलते हैं whistle blowing, but whistle blowing एक अच्छा चुगलखोर होता है, जो लड़ाइयाँ करवाता है वो गलत वाला चुगलखोर होता है। विसल ब्लोइंग एक गुड, अ, कह सकते हैं आप लोग चुगलखोर है जो कंपनी की सेफ्टी अपने मालिक के साथ वफादार रहता है, ठीक है। Whistle blowing is when someone inside a company like an employee, और वो रिपोर्ट कर देता है कि कंपनी के अगेंस्ट ये गलत चीज़ें होने वाली है। दिस कुड बी एनीथिंग कि कोई बंदा रूल्स को ब्रेक कर रहा है या उसकी वजह से कंपनी अनसेफ है या कुछ भी गलत, यानी कंपनी में बॉम्ब प्लांट कर दिया तो कुछ भी गलत हो रहा है तो उसके बारे में जाके विसल ब्लो कर देगा कि ये गलत होने वाला है। अब उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, कहीं ना कहीं अगर कंपनी में कोई ना कोई विसल ब्लोअर है, बॉस तक सारी इन्फॉर्मेशन पहुँच रही है, तो डेफिनेटली आपके अंदर एक डर आएगा कि आपको ऑनेस्ट रहना है, ethics को फॉलो करना है, बैड एक्टिविटीज़ को स्टॉप करना है, क्योंकि पता है चुगली हो जाएगी ऊपर जाके। लोगों को प्रोटेक्ट करना है, यानी कि अगर सेफ्टी प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप उनको बता सकते हो ताकि सबकी सेफ्टी का ध्यान रखा जाए, इंप्रूव अपनी रेपुटेशन को करना है और सभी रूल्स को फॉलो करना है। इसके अलावा कुछ हेडिंग्स हो रहे हैं जिनके अंदर आप एक्सप्लेन कर सकते हो। अगर एक कंपनी में कोई विसल ब्लोअर है तो डेफिनेटली कंपनी को फ्रॉड से बचेगी, कंपनी वर्क प्लेस पे एम्प्लॉयज़ के लिए सेफ्टी होगी, रिस्क आप लोग पहले ही मैनेज कर पाओगे, आपको पहले पता चल जाएगा कौन आपके अगेंस्ट क्या प्लानिंग कर रहा है और आप कंपनी के इक्विपमेंट्स को प्रोटेक्ट कर पाओगे, यानी कि कंपनी के इक्विपमेंट, कंपनी के एसेट क्या है, कंपनी के एम्प्लॉयज़, आप उनको प्रोटेक्ट कर पाओगे। अब इसकी डिसएडवांटेज क्या है, रिस्क टू विसल ब्लोअर, जो चुगली कर रहा है उसके सिर पर खतरा मंडरा रहा है, जिसके खिलाफ की है वो कभी भी गर्दन काट देगा आगे। क्रिएट वर्क प्लेस टेंशन, कहीं ना कहीं उसके अंदर टेंशन क्रिएट हो जाती है। Whistle blowing can make the work place tension. लोगों को ये होता है कि पता नहीं कौन कहाँ से इनको देख रहा है और लोग कहीं ना कहीं अनकंफर्टेबल हो जाते हैं कि उनके ऊपर चौबीसों घंटे कोई निगाह रख रहा है। कॉस्ट मनी एंड टाइम, इसके लिए definitely investigation and the issue that are reported, जो भी इंफॉर्मेशन या जो भी रिपोर्ट की गई है उसके ऊपर इन्वेस्टिगेट करना, उस इशू को चेक करना, कहीं ना कहीं टाइम एंड मनी स्पेंड होती है उसके ऊपर। हर्ट द कंपनीज इमेज, अगर कोई कंपनी की चुगली करता है तो कहीं ना कहीं कंपनी की इमेज को भी थोड़ा बहुत डाउन करता है। और फॉल्स रिपोर्ट, समटाइम कुछ लोग होते हैं कि अपना पर्पस या कह सकते हैं अगर उसके साथ मेरी खुन्नस है तो मैं उसके वेस्ट ही चुगली कर देता हूँ ऐसे ही कि ऊपर देखते हैं फिर टॉप मैनेजमेंट क्या करती है, तो फॉल्स रिपोर्ट भी बहुत बार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, क्या आर्ग्यूमेंट्स इसके फेवर में है, क्या इसके अगेंस्ट है, क्या इसकी प्रोविजंस हैं। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, मैंने आपको पहले भी अगर, आ, ईजी लैंग्वेज में बहुत बार समझाया है कि जैसे एक कंपनी है, कोई एक सोसाइटी में वो काम कर रही है, उस सोसाइटी में वो उस सोसाइटी के रिसोर्सेज का यूज़ कर रही है, सोसाइटी के, अ, मतलब जो भी कंपनी में पोल्यूशन या फैक्ट्री में क्रिएट हो रहा है वो भी अब सोसाइटी में जा रहा है, तो उस सोसाइटी की मतलब उस कंपनी की उस सोसाइटी के थ्रू कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो कंपनी इन रिटर्न उस सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा करे। तो ये इसी को बोलते हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। Corporate social responsibility is when businesses take responsibility कि क्या इंपैक्ट उनका सोसाइटी के ऊपर पड़ रहा है, कैसे एनवायरनमेंट को वो ख़राब कर रहे हैं। This means going beyond making profit, कि सिर्फ प्रॉफिट बनाने के बारे में नहीं सोचना, उसके बियॉन्ड उसके अलग जाके भी बाकी फैक्ट्स को भी कंसिडर करना है, जैसे लोग, कम्युनिटी और प्लानट। आप लोग अगर पूरा ही इन्वायरमेंट ही ख़राब कर रहे हो तो लोग आपकी कंपनी को वहाँ से हटाने की रिक्वेस्टें डाल देंगे, तो आपको सबको साथ में लेके चलना है। अब आर्ग्यूमेंट्स ऐसे कौन कौन से आर्ग्यूमेंट्स हुए जो, जो इसके कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के फेवर में थे। पॉजिटिव, अगर आप सोसाइटी के लिए कुछ कर रहे हो, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कंप्लीट कर रहे हो, तो आपकी पब्लिक में एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट होगी, कस्टमर आपके साथ लॉयल रहेगा, कस्टमर बोलेगा ये तो सोसाइटी के लिए बहुत कुछ करता है। कस्टमर को इतनी नॉलेज नहीं है कि आप पोल्यूशन कर रहे हो, ये कर रहे हो, बट अगर आप सोसाइटी में वेलफेयर पेड़ लगा रहे हो, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए और अच्छे अच्छे काम कर रहे हो, तो डेफिनेटली सोसाइटी बोलेगी ना कंपनी ने इस सोसाइटी के लिए बहुत कुछ किया, तो कस्टमर आपके साथ लॉयल रहेगा, एम्प्लॉय सेटिस्फाई रहेंगे, कहीं ना कहीं रिस्क मैनेज रहेगा, आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलेगी और लंबे समय तक आप प्रॉफिट्स को गेन कर पाओगे। अब वो तो इसके फेवर में थे, अब आर्ग्यूमेंट इसके अगेंस्ट क्या क्या हुए कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर आप सोसाइटी के लिए कुछ करोगे डेफिनेटली आपकी कॉस्ट इंक्रीज होगी, आपके प्रॉफिट्स कम हो जाएंगे, क्योंकि अब आप उसकी कॉस्ट को प्रॉफिट्स जो है प्रोडक्ट की कॉस्ट में ऐड नहीं कर सकते डेफिनेटली। तो जो आपकी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जब आपके प्रॉफिट्स आएंगे उसमें से आप कुछ कॉस्ट सोसाइटी के ऊपर इन्वेस्ट कर दोगे तो उससे आपकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी और आपके प्रॉफिट जो है वो रिड्यूस हो जाएंगे। डिस्ट्रैक्शन फ्रॉम कोर बिजनेसेस, अगर आप सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पे फोकस करते हो तो कहीं ना कहीं आप मैनेजमेंट से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो, जो कंपनी के प्राइमरी गोल्स हैं उनसे डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो। शेयर होल्डर्स का कंसर्न, शेयर होल्डर्स प्रेफर करते हैं रिसोर्सेज को जो प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज करें। शेयर होल्डर ये नहीं कहते कि आप कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनाओ, शेयर होल्डर्स क्या बोलते हैं कि कुछ ऐसा करो कि बस ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट आए। तो इसके ये इसके अगेंस्ट है, फेवर में नहीं है। देखो कॉम्पिटिटिव कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज होती है, कंपनी जो स्पेंड करती हैं ज़्यादा वो डिफ़िकल्ट होती हैं उनके लिए कम्पीट कर पाना, क्योंकि उन्होंने अपनी एक्टिविटीज़ को प्रायोरिटाइज नहीं किया होता, लैक ऑफ एक्सपर्टीज़ और क्वेश्चनेबल इम्पैक्ट होता है। अब इसकी प्रोविजंस क्या हैं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की प्रोविजंस क्या हैं कि एप्लीकेबल है, यानी कि द COMPANIES ACT 2013, ये आपको लर्न करना पड़ेगा, ये गप्पे मारने वाला टॉपिक नहीं है, जो प्रोविजंस हैं, ठीक है। COMPANIES ACT 2013 मैंडेट कब हुआ था, corporate social responsibility for companies with the net worth, कि जिसकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा है वो, जिसकी टर्नओवर 1000 करोड़ या उससे ज़्यादा है वो, या जिसका नेट प्रॉफिट 5 करोड़ या उससे ज़्यादा है वो, ये तीनों ही सिचुएशन में बंदा अप्लाई हो, मतलब एप्लीकेबल है कि वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करेगा। सेकेंड, सी आर कमेटी, अगर एक बार बंदा एलिजिबल हो गया, वो अब एलिजिबल है कि वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आता है, eligible companies must form a C S R committee, तो कंपनी एलिजिबल है, अब उसको कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए कमेटी रखनी होगी जिसके अंदर एटलीस्ट उसके 3 डायरेक्टर होंगे और एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होगा। अब उसकी एक पॉलिसी बनेगी, जो कमेटी है must create a corporate social responsibility policy, जो आउटलाइन करेगी उनकी एक्टिविटीज़ को, जो भी एक्सपेंडिचर जो भी खर्चे होंगे उनकी एक्टिविटी सब बताएगी। अब सी एस आर एक्टिविटी जो उन्होंने एक्ट स्पेसिफाई किया कि किस एरिया में क्या एक्टिविटी करनी है, एजुकेशन, हेल्थ केयर, पॉवर्टी जो भी है, तो उसको अब एक्टिविटी को अप्लाई करना है। अब उनके खर्चे क्या आएंगे, companies are required to spend at least two percent of their average net profit. जो भी पिछले तीन सालों में उन्हें प्रॉफिट हुआ है उसका एटलीस्ट दो प्रतिशत उन्हें सोसाइटी पे इन्वेस्ट करना पड़ेगा। रिपोर्टिंग, कंपनीज को उसके लिए रिपोर्ट भी तैयार करनी पड़ती है कि उन्होंने क्या क्या काम किया सोसाइटी के लिए, क्या क्या। आप लोगों को ये शायद मैंने पिछले वीडियो में भी कराया था, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अकाउंट्स आप लोग मेंटेन करते हो जिसमें, ठीक है। तो companies must report their C S R activities in annual report, detail करेंगी कि क्या क्या किया उन्होंने। अनस्पेंड अमाउंट, अगर कंपनी फेल हो जाती है स्पेंड करने में, इट मस्ट एक्सप्लेन कि क्यों हुआ, रिपोर्ट में बताना पड़ेगा कि क्यों, कितनी परसेंटेज उन्होंने इन्वेस्ट क्यों नहीं की, तो स्पेसिफाइड रीज़न होना चाहिए within a six month end of the financial year आपको उसको बताना है। तो ये कंक्लूजन है अब इसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के मेजर इश्यूज क्या आते हैं। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने में मेजर इश्यूज क्या आते हैं। ग्रीन वॉशिंग, कुछ कंपनीज प्रिटेंड कर देती हैं, इशू है कि हम लोग भाई बहुत अच्छे से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल कर रहे हैं, हम लोग सोसाइटी के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, हम लोग इको फ्रेंडली सामान बना रहे हैं, हम लोग कुछ भी डैमेज नहीं कर रहे हैं, जबकि एक्चुअल में होता नहीं है। खुद को ग्रीन सिग्नल दे रही होती है कि हम ग्रीन सिग्नल है, हम रेड सिग्नल नहीं है, बट एक्चुअल में वो कंपनी ग्रीन सिग्नल होती है, जो दिखता है वो होता नहीं है। लेबर को एक्सप्लॉइट कर रही होती है, लेबर को हार्म कर रही होती है, शोषण जिसको बोलते हो आप लोग, अनसेफ कंडीशंस होती हैं, अनफेयरली, तो आप लोग लिख सकते हो इसके अंदर भी। Ethical sourcing, many companies get their material from places जहाँ पे वर्कर्स को मिसट्रीट किया जाता है, इन्वायरमेंट जो है इन्वायरमेंट को हार्म करती हैं, तो ये मतलब इम्पैक्ट है, कह सकते हो इश्यूज क्रिएट होते हैं, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है, इनइक्वालिटी है, तो आप इजीली एक्सप्लेन कर लोगे, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि मैं आपको समझाऊँ, ऊपर हमने इतना पढ़ा, ठीक है। अब एथिकल एंड सोशल इशूज़ क्या आते हैं, अब देखो बार बार इशूज़ आ रहे हैं हर टॉपिक के, तो आपको इशूज़ छोड़ के नहीं जाने। Ethical and social issues marketing में क्या आते हैं, जब लोग, अब मार्केटिंग है, मार्केटिंग में क्या होता है, एडवर्टाइजमेंट, तो आप क्या इशू पहला क्या आता है कि लोग एडवर्टाइजमेंट जब करते हैं उसमें सच बताते हैं। अब इसमें आप गप्पे लिख सकते हो कितनी मुझे नहीं पता, बट आपको इतना पता है कि जो भी हम लोग एडवर्टाइजमेंट्स देखते हैं उनमें सच नहीं बताया जाता। सेकंड, कंज्यूमर की प्राइवेसी, मार्केटर्स जो हैं वो कलेक्ट करते हैं vast amount of customer data, तो कस्टमर की प्राइवेसी कहाँ गई, को आगे सेल करती हैं। अगर हम लोग किसी भी ऐप पे लॉगिन कर रहे हैं, कुछ भी हमारा डिटेल जाता है वहाँ पे, और जिन कंपनीज को अपना आगे कुछ भी प्रमोशन करना है, कुछ भी करना है, तो वो आगे डाटा को सेल करती हैं। आपने कभी सोचा है हमें अननोन नंबर से कॉल्स कैसे आती हैं, वो डाटा आगे ट्रांसफ़र होता है। इसके लिए मैं आपको बहुत अच्छी एग्जांपल दे देती हूँ। हमारा कॉलेज है, मोस्टली बहुत सारे बच्चे मेरे कॉलेज के ही यहाँ पे इंक्लूडेड होते हैं मेरे साथ। तो जैसे आप लोग कॉलेज जाते हैं, कोई भी कॉलेज आपका जब एंड होने वाला होता है ना, कॉलेज में एक फंक्शन क्रिएट करेंगे, तो वहाँ पे हमारे में जो होता है बेसिकली मैं आपको वो बता रही हूँ, कॉलेज वालों ने फंक्शन रखा, कॉलेज के एंट्री गेट पे उन्होंने एक डेस्क लगाया, वहाँ पे उन्होंने कुछ टीचर्स को बिठा दिया। जिसने भी एंट्री करनी है उसकी पहले मतलब कॉलेज के अंदर जाना, उसकी एंट्री हो गई, उसका नेम, उसका फ़ोन नंबर, उसका उसने क्या स्टडी की है, क्या मतलब अभी कॉलेज से पास आउट हुआ है, सब कुछ उन्होंने ऐसे करते करते सभी बच्चों की डिटेल्स ले ली।
अब कॉलेज वाले क्या करेंगे आगे यूनिवर्सिटीज़ वालों को। अब देखो अगर मैं अगर अपने लुधियाना में कॉलेजेस हैं बहुत सारे, तो मैं नाम तो नहीं बताऊंगी कहाँ से है, बट मैंने जब की ना, तो जब हमने वो फंक्शन अटेंड किया उसके विद इन आई थिंक पंद्रह या बीस दिन के बाद मुझे यूनिवर्सिटी से कॉल आने शुरू हो गई कि आपको आगे फर्दर एजुकेशन, उनको यूनिवर्सिटी वालों को कैसे पता चला, जबकि उस यूनिवर्सिटी से मैंने स्टडी भी नहीं की। हम पंजाब यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं, मुझे पता नहीं कौन सी यूनिवर्सिटी से कॉल आया, लवली प्रोफेशनल से। तो मतलब बंदा पूछे अब उनके पास डाटा कहाँ से गया, मैं तो कभी एल पी यू के अंदर गई नहीं, तो ये डाटा आगे सेल होता है, तो बच्चे की प्राइवेसी का क्या, ठीक है। नेक्स्ट स्टीरियोटाइपिंग एंड डाइवर्सिटी। अब इसके अंदर क्या है, मार्केटिंग कैंपेन समटाइम्स जो है परसुएट स्टीरियोटाइप्स और fail to represent diverse group accuracy. So ये इम्पैक्ट क्या करता है, कहीं ना कहीं डेमोग्राफिक्स को एक्सक्लूड करता है, कस्टमर की पोटेंशियल हार्म करता है ब्रांड की रेपुटेशन को। चाइल्ड टारगेटिंग, बच्चों से काम करवाते हैं, मैन्युपुलेट उनकी डिज़ायर्स, उनके इन्फ्लुएंस करना, उनके बिहेवियर, तो ये भी इम्पैक्ट करता है। तो ये कुछ इसके जो हैं SOCIAL AND BUSINESS जो मार्केटिंग के ऊपर इफेक्ट करते हैं कि मार्केटिंग में मेन चार बच्चों को टारगेट करते हैं मार्केटिंग में। जब ETHICAL ISSUES क्या आते हैं कि इनका मेन टारगेट क्या होता है बच्चों के लिए। अब किंडर जॉय आया था तो इन्होंने मेन टारगेट किसको किया, बच्चों के। इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट पड़ता है एडवर्टाइजिंग का। प्राइस, अगर एडवर्टाइजमेंट होगी तो कहाँ जाएगा, आसमान पे, प्राइस कहाँ से निकालेंगे वो। प्रोडक्ट की सेफ्टी, मार्केटिंग प्रोडक्ट बिना डिस्क्लोज किए उसकी सेफ्टी हजार्ड्स को, रिस्क है कस्टमर के लिए, अनएथिकल है, कल्चरल सेंसिटिविटी होती है, कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिस होती है, यानी कि अनएथिकल मार्केटिंग प्रैक्टिस जैसे कि स्प्रेडिंग फॉल्स इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करना कॉम्पिटिटर के बारे में, कुछ भी अनएथिकल है। सो अनफेयर प्रैक्टिसेस कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटर को हार्म करती हैं, ट्रस्ट जो है इंडस्ट्री में पूरा ही मतलब ख़त्म ही हो जाता है। तो कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिस एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आप कुछ भी तबाह कर सकते हो। Social responsibility, businesses have a responsibility कि वो कंसीडर करे ब्रॉडर सोशल इम्पैक्ट को of their marketing activities and contribute उसी के अकॉर्डिंग करे कि उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट आए। बट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत कम लोग, क्योंकि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो सोशली रिस्पॉन्सिबल होगा कंपनीज के ऊपर तभी तो लोग ट्रस्ट करेंगे। अब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि अगर कोई ऐड आ रही है और वो ऐड में अक्षय कुमार सर है तो आप क्या सोचोगे कि वो सही है, बट एक्चुअल में क्या होता है, विमल पान मसाला की ऐड आई थी, कितनों को याद है, उसमें अक्षय सर थे। तो अब आपको क्या लगता है कि अब वो एडवर्टाइजमेंट सही थी, क्या वो मार्केटिंग सही थी? जस्ट जो एड्स आती हैं वो पहले तो ट्रू नहीं होती, उसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं होती। आप बहुत कुछ लिख सकती हो यार क्रिएट करके, जो एड्स आती हैं उसमें ट्रू मतलब ट्रूथनेस कहाँ होती है, सच तो नहीं बताती, ट्रांसपेरेंसी भी नहीं होती, कोई रूल्स भी नहीं होते। मतलब रूल्स क्या है कि हमारे पास राइट है कि हम उस प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं, बट क्या वो राइट इन्फॉर्मेशन हमें गिवन होती है एडवर्टाइजमेंट में? नहीं गिवन होती। कुछ भी बता सकती हो आप, अपनी आपको क्वेश्चन समझ के एक्सप्लेन करना आना चाहिए, जो मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ। अब डिसेप्टिव प्राइसिंग क्या है? Deceptive pricing is when businesses use mislead tactics to make customer think. मतलब बिजनेस क्या कर रहा है कि मतलब ऐसे टैक्टिक्स का यूज़ कर रहा है कि कस्टमर को लग रहा है कि उसको जो मिल रहा है ना वो बस बेस्ट है, जो दुनिया में सबसे बेस्ट है वो बस इसी कंपनी के पास है, मैं मुझे बेस्ट से बेस्ट प्रोडक्ट दे रही है।
तो ऐसे टैक्टिक्स, ऐसे रूल्स का जो है करना। अब देखो इसके लिए क्या आप पॉइंट्स लिख सकते हो कि फॉल्स डिस्काउंट दे रहे हैं, बेट एंड स्विच हो रहा है, हिडन फीस, हिडन फीस जो है हम बोलते हैं कि इतने डिस्काउंट पे मिल रहा है, जबकि उसके अंदर चार्जेस इंक्लूड होते हैं, कंपेरेटिव प्राइसिंग। ये, ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स के लिए पेपर में आया है, इतना स्ट्रेस नहीं लेना इस क्वेश्चन के लिए, बहुत ईजी है, आप लोग रीड करोगे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। What steps should be initiated, कि क्या स्टेप्स लिए जाने चाहिए कस्टमर की प्रोटेक्शन के लिए। अब आप इसमें क्या लिख सकते हो, कस्टमर को एजुकेट करो, कस्टमर को अवेयर करो क्या खरीदना है, कस्टमर को रूल्स एंड रेगुलेशंस बताओ क्या रेगुलेशंस है कस्टमर की सेफ्टी के लिए, कस्टमर को एडवोकेसी ग्रुप्स में ज्वाइन करवाओ, कस्टमर को एजुकेशन देने के लिए उसको बताओ कि ये ग्रुप्स हैं आपकी सेफ्टी के लिए, उनका सपोर्ट करो, ठीक है। असेसिबल कंप्लेन मैकेनिज्म रखो, इस्टेब्लिश करो ईजी टू यूज़, कि जिसको कोई भी बंदा ईजीली यूज़ कर पाए, कि अगर ये कंप्लेन करने का प्रोसीजर है तो उसको ईजिली, अगर हम वेबसाइट पर जाते हैं तो कई बार इतना टफ प्रोसीजर होता है कि नॉर्मल बंदा वहाँ जाएगा वो बोलेगा छोड़ यार मैंने कंप्लेंट ही नहीं करनी। प्रोडक्ट की लेबलिंग एंड ट्रांसपेरेंसी करो, पता चलेगी किस लेबल किस कंपनी का प्रोडक्ट है अगर कंप्लेंट आती है तो, ठीक है। इन्फोर्समेंट एंड पनिशमेंट का बताओ, उनको पूरा मतलब समझाओ। तो ये बिल्कुल सिंपल है कि अगर आप कस्टमर की सेफ्टी चाहते हो, ठीक है, consumerprotection के लिए क्या स्टेप्स आप ले सकते हो, तो ये सारे पॉइंट्स आप उसमें बता सकते हो। इसके अंदर भी आप लोग बहुत कस्टमर को अवेयर वगैरह कर सकते हो, सब समझा सकते हो। अब कस्टमर प्रोटेक्शन में क्या-क्या इशूज़ आते हैं, अगर आप कस्टमर को प्रोटेक्ट करने जाते हो तो क्या-क्या इशूज़ आपको क्रिएट करने पड़ते हैं। पहले तो मिसलीड एडवर्टाइजमेंट पहला ही इशू है, कंपनीज गलत एडवर्टाइजमेंट के टैक्टिक्स को यूज़ करती हैं, प्रोडक्ट की सेफ्टी का कुछ नहीं बताया होता, अनफेयर कॉन्ट्रैक्ट की टर्म्स होती हैं जो फेयर नहीं होती, लैक ऑफ इंफॉर्मेशन होती है, फ्रॉड होते हैं, स्कैम होते हैं, कस्टमर सर्विसेज पुअर होती हैं, डिजिटल राइट और प्राइवेसी का मिसयूज़ होता है, कम्प्लेक्सिटी आती है। तो बिल्कुल मतलब ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको मुझे लगता ही नहीं कि इतना ज़्यादा मुझे डेप्थ में एक्सप्लेन करना चाहिए इनको, बट काफ़ी लंबी वीडियो कर दी है मैंने सब समझाते समझाते। सो आई होप आपको ये क्लियर है। सो गाइज इसके बाद ना आप लोगों का यूनिट टू का मैंने एक चैप्टर स्किप किया है, इन्वायरमेंट वाला जो है, तो अगर आप लोगों में से किसी ने भी वो चैप्टर करना है तो आप लोग कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्किप करवा रही हूँ क्योंकि वो चैप्टर मुझे लगता है कि ऑप्शन में आप लोगों का निकल जाएगा, ठीक है। हमने विसल ब्लोअर भी कर लिया, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कर लिया, तो दो तीन क्वेश्चन उसमें से बन जाएंगे। बट अगर किसी को इन्वायरमेंट वाला सिर्फ एक ही चैप्टर हमने स्किप किया है इन्वायरमेंट वाला, बट अगर आपको लगता है कि आपको करना है तो कर सकते हैं। एंड एक और बात कि ये जो वीडियोज़ मैं आपके लिए बना रही हूँ, दैट्स इसका मतलब ये कि आप लोगों के लिए lastyear के क्वेश्चन हैं ये, ठीक है। मैं आपको वीडियो में ये बिल्कुल नहीं बताती कि पेपर में यही क्वेश्चंस आएंगे, इनमें से आ सकता है पेपर, हम ये बताते हैं, ठीक है, क्योंकि lastyear का ही जो पोर्टफोलियो है वो फॉलो होता है। तो प्लीज़ वीडियो को मिसगाइड ना करा करें कि आपके लिए क्या है। एंड द लास्ट नोट्स, जितने भी चैनल पे मेंबर्स हैं आप लोग मुझे पर्सनली मैसेजेस करें इंस्टाग्राम पे, आपको नोट्स चाहिए मैं नोट्स आपको प्रोवाइड करूँगी, आप लोग मुझे मैसेजेस करें, फिर मैं आपको बताऊँगी कि आगे का क्या आपको करना है, ठीक है। जितनी जल्दी आप मैसेजेस कर देंगे आपके लिए बेनिफिशियल, आपको नोट्स लेने में ईजी रहेगा। सो आई होप आप लोग थोड़ा सा कॉपरेट करेंगे कि कुछ बच्चे क्योंकि मिसयूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा हम लोग कुछ चेंजेस करेंगे अपने शेड्यूल में, जो भी बच्चे हैं हमें पता चलेगा कि कौन है ऐसा बंदा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास नाम तो आ ही चुके हैं, बाकी देखते हैं क्या बच्चे ट्रिक्स अपनाते हैं। तो बाकी मिलेंगे हम लोग आपसे अपनी अगली वीडियो में। और एक और बात, जो भी आपका अगला पेपर है ना, ऑपरेशनल रिसर्च, important अनाउंसमेंट है, ध्यान से सुनिए। ऑपरेशनल रिसर्च के ऊपर मेरी पूरी प्लेलिस्ट ऑलरेडी है, मैं उसको अब दोबारा अपलोड नहीं करूँगी। उस पूरी प्लेलिस्ट के अंदर मैंने बता देती हूँ, क्योंकि एम कॉम में भी same subject, same chapter, same syllabus था। एम कॉम का पेपर बहुत अच्छा आया था, तो वो वीडियोस ऑलरेडी प्रिपेयर्ड हैं, बस आपको देखनी है पेपर दे के आने के बाद। पूरी प्लेलिस्ट तैयार है मेरे से, अब मैं दोबारा उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाऊँगी, ठीक है। सो आई होप आप लोग इस चीज़ को समझेंगे। So that's all about today's video. I hope you like it and you will share with your friend, but only video, not इसको आप लोग शेयर मत करें। रिक्वेस्ट ही है जो मैं आपसे कर सकती हूँ। बाकी आपकी ethics आपको जो बोलते हैं आप लोग वो करिए, आपको अनएथिक रहना है या एथिकल रहना है, that's totally depend on you. So मिलेंगे हम लोग आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, good bye and best of luck for your exams.